क्या मैंने सही में अपने रूम में दो लाग खर्चा कर दिया नहीं तो देखिए वाट्सब एपीबोडी दिस अभी क्या हाल चाल बताएं और मैं आपको बताना चाहूंगा की सही सुना आप लोगों ने तू लैक रूपीज स्पेंड इन माई रूम ब्यूटिफुल रूम आप देख सकते हैं अभी आपको इसका में एक सिनमेटिक दिखाऊंगा खुब कटाओं आप लोंको पसंद आएगा बाहर समर चालू हो चुका है बनारस में गर्मी पढ़ने लगी है इसलिए ब्लॉगिंग फोन आ रहा है किसी का एक वरी इस कंपनी अता रहता है और मैं कहां था बता दू कि समर ओन हो चुका आप देख सकते हैं डिक तो नहीं र रहता जरूरी तभी लिखलता होने तो आवायट करता हूं फिलाल दुपैर में रेष्ट कर लेना चाहिए धर भी थोड़ा सा क्योंकि वर्किंग टू डेली चलता रहता है तो मैं दिखाना चाहूंगा कि क्या कुछ मैंने बनवाया अपने रूम में और कितना क्या कुछ ल ब्लॉग हां दोस्तों मैं यह क्लियर करना चाहता था कि यह सिर्फ मोटो ब्लॉग का नहीं है जो आप लोग समझते हूं कि सिर्फ आरवन 5 का ही डालता जा रहा हूं चुकि वो मेरी नई भी बीश्ट है इसले मैं उसको ज्यादा प्रमोट कर रहा था डाल ला था कि लोगो प्रो मेरा आया नहीं है जल्द निव अलग प्रो आ जाएगा तो आप लोग को मोटो ब्लॉक्स सिटीव के टूर बाहर के टूर यह सब मिलेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें तब तक कि देखें सिनेमेटिक सॉट गाइस मैं दिखाने चाहता हूं कि मेरे पास आप लो सब मालना चाहिए क्योंकि भाई फिजिक्स भी जरूरी है और साथ-साथ-साथ-साथ एक अच्छी जरूरी है और आप देख सकते हैं कि मैं पास एक कैमरा है तो मैं पूछना चाहता हूं किसी को आइडिया कि इससे मैं अगर ब्लॉक कर सकता हूं बैता तरीके से तो क्यों मैं इसी से ब्लॉक सुरू करूँ देख सकते हैं यह इसकी बैटरी इसको साइड में रखते हैं और देखे यह मैं पस कैनन का वाई-फाई एक एक्स-वाई-630 कैमरा है जो की वाई-फाई है इसको इसमें जो वीडियो जै मैंने कल ट्रेल के लिए रिकॉर्ड किया था तो यह काफी अच्छी थी और इसकी जो जूमिंग पाउर है 48 इंटू जूम है काफी तगड़ा इसको दिखाते हैं एक वारी वन यह तो पपलू हो गया पपलू कड़िया भाईयो लेकिन कोई बात नहीं होता रहता है बड़े-बड़े छोट सेहरों में छोटी-छोटी बाती होती रहती है तो आप देखिए इसको ओन किया मैंने यह किस तरह से इसका आप देख सकते लैंस इसका उपर निचे अभी इसकी जूमिंग लोस से देखिए काफी अच्छा कैमरा है इसके जूमिंग बहुत तगड़ी है चैनन वायसे ही माना जाता है अपने प्रोडक्ट के लिए तो आप देख सकते तो मुझे आप बताए कि क्या मैं इसे ब्लॉक कर सकता हूं अगर कर सकता हूं तो इसका करूं और आप लोग तक अच्छे-च्छे क्वाइटी की वीडियो पहुचे और इसमें मुझे जिन भाईयों को पता है कि इसमें अगर माइक वगेरा लगता है तो वह भी मुझे कमेंट करके बताएं तो मैं वह भी सेटप क्लियर कर लूँगा क्योंकि मैं नहीं चाहता कि कि मेरे जो अभी थोड़ी बहुत भी जो जुड़ी है और इंट होने वाले हैं और जल्दी से जल्द आप लोग एक हजार सस्क्राइब करवा दिये तो फिर अच्छी सी ब्लॉग मैं बनाता हूं बाहर का मोटो ब्लॉग का तो जल्दी से जल्दी सस्क्राइब कराएं और जल्दी आप लोग को दिखाता हूं कुछ सिनेमेटिक शॉट अपने स्वीट रूम का उससे पहले मैं एक और बात करना चाहता हूं गाइस की कुछ लोगों ने पूछा था कि आप पहले बाइक लेने रिपार ले थें हैवी तो आप लोग को पता होना चाहिए कि मैंने जै जैसे कि उसके जो लेग गाड होता है उसका नट बोल्ड का इंजन से टूड जाना काफी सार्ण दा वीडियो लोगों ने बनाये कि उनके साथ है असा हुआ ले लगडा के ट्यूर की टाइम की इंजन का जो से जुड़ा रटा लेग गाड वो टूड गया तो उनको कितना प्रॉब्लम हो आने में वही समझ सकते हैं हाला कि यह से बात अलग है और एक और बात बता दू यह सब जो बाइक होती है वो टूरर के ही लिए बेट होती है डेली पंपर टू बंपर ट्रेफिक के लिए इसको आप मनुवर नहीं कर सकते तो इसलिए मेरा रिजन था चूज आरवन फाइब करने का और मैं बहुत ही खुस हूं बटा दू दो महिने में मैंने तेज सो किलो मेटर रन कर दिया है किसी तरह का कोई रिष्ट पेन नेक पेन सब जूटी बाते हैं अब मत जाए जाए पहले खुद ड्राइब करें और चेक करें बहुत अच्छी बाइक है अबे तक मैं चला रहा हूं बहुत अच्छे और डेलि में 30 से चले, 40 स्कुर्टर बाइक चलाता हूं इतना मैं C.bra नहीं चलाता था जितना मैं इसको चला चुका हूं इतना मैं नहीं चला है कोई और इतने कम समय में और डेली चलाँ गल जाए और बटाना विद्ध लेना उसमें है कली एक बंदा जा रहा था तो मैंने उससे साइड में पूछा तो उसने कहा कि नहीं ब्रो अब समर है समर में हीटिंग प्रॉब्लम लैक के पास तो जरूर आपको मिलेगी तो यही सब रीजन है प्लस उसका एवरेज इतना वह है विकार कि 400cc की बाइक है कितना तो अब उससे डेली कमनीट नहीं कर सकते ना एक अधर बाइक रखनी पड़ेगी और मुझे क्या चाहिए था मुझे वर्क में चाहिए था कि बाइक अच्छी भी रहे लुक वाइस भी रहे उसको अटेंशन भी मिले प्लस उसका एवरेज है अर्वन फाइफ इस बेस्ट पर दिस सेग्मेंट और यू सुद गो और बाइस बीस्ट वेरी बीटिफुल दिस बीस्ट और मैं बताना चाहूंगा कि निंजा 650 मेरे दिमाग में है अगर एक बाइक रखनी होगे तो क्यों ना अच्छी रखों क्यों 300cc 400cc के चक्कर में पड़ू डियारेक 650 1000cc निंजा मे और एक दिन में वीडियो बनाने वाला है अपनी मैंसन हाउस का टूर का तो भी फिलाल रूम का देखें अूर्श का साव्वा आफनी वीडियो का तो लीडियो माऍसी को नव्यूत, तो ल Rights पहूं़ Bye 1 to 3 फीडियो स्च्वा आप भाईक można का देखें हुश फीडियो तो प्योग ऐसे घ्दाने सबिसे हार संवांने का तो म। अ मोँत्पइंच देखें झाल झाल इंब सिर्व थाइ तुम्री से लाइ प्रस को कर दो करता हूं कि आप लोग को यह वीडियो पसंद आयोगी प्लस मैं रूम भी पसंद आया होगा बहुत काफी मैंनल से मैंने बार इस दिन कर टाइम लगा था इतना इसको डेकरेट कराने का कुछ भी नहीं था पुरा प्लेन था रोम और बता दू कि में जब्रेज़ रहता हूं पर इसमें फोक उरणचल की नंबर वन सोसाइटी यह पे अच्छे लोग रहते हैं बहुत ही अच्छी सोसाइटी है पूरा बहुत ही अच्छा जाना मना बनारस का है और यहां पे मैं 11 लोर पे टॉप फ्लोर पे र करता हूं आप लों कोई वीडियो कसंद आयो दियो बाकि जो जगर देख रहे हैं खाली खाली इस पे कल वालपेपर वाले को मैंने कॉल किया तो उसमें बुल लग कि मैं आ रहा हूं और आ गया हूं कल आता हूं तो मैं यह सब जो ग्रीन एरिया देख रहे हैं तो कल यहां पेश्टोन वालपेपर लग जाएगा तो उसका भी में एक वीडियो बना दूंगा तब तत पिलिए चैनल को अब सस्क्राइब करें अभी व्लोक्स को और ऐसी व्लोक्स आप लों को मिलते रहेंगे तिल देन बाई-बाई-टेक क्यर